नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों को हम यहाँ डिस्कस करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो हमारा जो पहला प्रश्न है कि सोनार निम्न में से किसके द्वारा प्रयोग किया जाता है। तो जो सोनार होता है यह जो किसके द्वारा प्रयोग किया जाता है इसका हमें बताना है। इसके लिए हमारे पास ऑप्शन जो दिए गए हैं, ऑप्शन ए है अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, ऑप्शन बी है डॉक्टरों द्वारा, ऑप्शन सी है इंजीनियरों द्वारा और ऑप्शन डी है नौ संचालकों द्वारा। तो इसका जो सही आंसर है वह है नौ संचालकों के द्वारा। तो यानी जो सोनार होता है यह नौ संचालकों के द्वारा प्रयोग किया जाता है। अब कुछ इसके बारे में कुछ जानकारी है कि जैसे जो सोनार है, सोनार को इंग्लिश में लिखा जाता है और इसकी फुल फॉर्म जो होती है वह होती है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ठीक है। और इसका प्रयोग किया जाता है नौ संचालकों के द्वारा, ये तो हमने पहले देख ही लिया है। और जो सोनार है इसकी सहायता से महासागर में डूबी हुई वस्तु की स्थिति जानी जा सकती है। इसमें क्या करते हैं कि जो उच्च आवृत्ति की पराश्रव्य तरंगें होती हैं इसको महासागर की गहराई में भेजा जाता है और जो ये तरंगें वस्तु से टकराकर प्रतिध्वनि के रूप में लौट आती हैं और इन्हीं की सहायता से महासागर में डूबी हुई वस्तु की वास्तविक स्थिति की जानकारी नौ संचालकों को मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं कि ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कौन है। Option A chronometer, option B anemometer, option C audiophone और ऑप्शन डी ऑडियोमीटर। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी ऑडियोमीटर। यानी ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए हम ऑडियोमीटर का यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं कि जो ऑडियोमीटर है यह ध्वनि को तीव्रता का मापने के काम आता है, ठीक है। एनीमोमीटर है यह वायु के वेग को मापने के काम आता है। और जो क्रोनोमीटर है एक ऐसा उपकरण है जो कि तापमान, आर्द्रता और वायु दाब आदि में अगर परिवर्तन भी हो जाता है तो समय का पूर्ण परिशुद्धता के साथ मापन करता है, ठीक है। और जो ऑडियो फोन होता है यह दोषयुक्त श्रवण शक्ति यानी जिनको कम सुनाई देता है उनके कान में यह ऑडियो फोन लगाया जाता है। आगे बढ़ते हैं कि वायु की गति निम्न में से किसके द्वारा नापी जाती है। Option A barometer, option B anemometer, option C hydrometer और ऑप्शन डी विंडवेन। तो इसका जो सही आंसर है वह है एनीमोमीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है, वायु की गति एनीमोमीटर, ठीक है। तो एनीमोमीटर से वायु का वेग, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर और हाइड्रोमीटर से द्रव्य या जल का घनत्व।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यह हमें बताना है कि इसमें कौन सुमेलित नहीं है। ऑप्शन ए एनीमोमीटर वायु की चाल, अमीटर विद्युत धारा, टैकियोमीटर दावांतर और पायरोमीटर उच्च ताप। ठीक है, तो एनीमोमीटर वायु की चाल सही है, अमीटर विद्युत धारा सही है और पायरोमीटर उच्च ताप सही है। तो यानी गलत कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी गलत मैच है, यानी यही इसका सही आंसर होगा, क्योंकि उसने क्या पूछा है हमसे, नहीं पूछा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब जो टैकियोमीटर होता है ये क्या है? तो जो टैकियोमीटर है यह एक प्रकार का सर्वेक्षण उपकरण है। अब इससे करते क्या हैं? तो इससे क्षैतिज दूरियों को नापते हैं, लंबवत उन्नयनों को नापते हैं और दिशाओं के तुरंत मापन हेतु इसको डिजाइन किया जाता है। और जो पायरोमीटर होता है इससे नापा जाता है दूर स्थित वस्तुओं का उच्च तापीय वस्तुओं का ताप नापते हैं इससे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न भी आ गया है कि पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? तो पायरोमीटर यह उच्च ताप के मापन में प्रयोग किया जाता है, यानी इसका सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं कि जो पायरोमीटर है इसका एक नाम और है, इसको हम बोलते हैं पूर्ण विकिरण उत्तापमापी। ठीक है, इसकी सहायता से अत्यधिक उच्च तापों की माप की जाती है। यह जो तापमापी है यह स्टीफेन के नियम पर आधारित है। ठीक है, यह भी आपको याद रखना है। और इस जिसके अनुसार उच्च ताप पर किसी वस्तु से उत्सर्जित विकिरण की मात्रा इसके परम ताप के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होती है। ये हमको इस नियम से बताया गया है। आगे बढ़ते हैं कि एक और है पायरहेलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे नापने के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है सनस्पॉट को, ऑप्शन बी है सोलर रेडिएशन को, ऑप्शन सी है हवा ताप को और ऑप्शन डी है पौधों के ताप को। तो इसका जो सही आंसर है वह है सोलर रेडिएशन को, यानी पायरहेलियोमीटर का जो प्रयोग किया जाता है वह सोलर रेडिएशन को नापने में किया जाता है। इसके लिए कुछ है कि जो सोलर सौर विकिरण होते हैं या सोलर विकिरण होते हैं, इनको नापने के लिए दो प्रकार के उपकरण यूज किए जाते हैं। एक तो है पायरेनोमीटर और दूसरा है पायरहेलियोमीटर। आगे बढ़ते हैं कि मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है। मैनोमीटर, तो मैनोमीटर के लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए वायु दाब, ऑप्शन बी गैसों का दाब, ऑप्शन सी द्रवों का घनत्व और ऑप्शन डी है सतह पर तेल का दबाव। तो मैनोमीटर के द्वारा जो मापन की जा, किया जाता है वह किया जाता है गैसों के दाब का, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट है।
आगे बढ़ते हैं कि विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है। ठीक है, विद्युत धारा हमें बताना है कि किस उपकरण से नापी जाती है। ऑप्शन ए है वोल्टमीटर, ऑप्शन बी है अमीटर, ऑप्शन सी है वोल्टामीटर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी यानी कि अमीटर। विद्युत धारा को हम अमीटर की सहायता से मापते हैं। ठीक है, तो एमीटर जो है वह विद्युत धारा का मापक यंत्र है और पोटेंशियो एक मीटर होता है, यह किसी सेल के ईएमएफ का मापन करने वाला उपकरण है। आगे बढ़ते हैं कि वायुमंडलीय दाब को मापने में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। वायुमंडलीय दाब यानी वायुमंडलीय दबाव को नापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए है हाइड्रोमीटर, ऑप्शन बी है बैरोमीटर, ऑप्शन सी है मैनेमोमीटर और ऑप्शन डी है हाइग्रोमीटर। तो इसका जो सही आंसर है वह है बैरोमीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। वायुमंडलीय दाब को नापने के लिए बैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो वायुमंडलीय दाब को नापने के लिए बैरोमीटर, और अगर बैरोमीटर में पारा अचानक से नीचे आ जाता है तो तूफानी मौसम का संकेत होता है। ठीक है, कि जो भी बायो बैरोमीटर है इसमें अगर पारा अचानक से नीचे चला जाए तो ये हो जाता है कि तूफानी मौसम आने वाला है। आगे बढ़ते हैं कि जो दूध का अपेक्षित घनत्व है यह किससे ज्ञात किया जा सकता है। ऑप्शन ए हाइड्रोमीटर से, ऑप्शन बी ब्यूटेरियोमीटर से, ऑप्शन सी लैक्टोमीटर से और ऑप्शन डी है थर्मामीटर से। ठीक है, तो जो दूध का अपेक्षित घनत्व है यह ज्ञात किया जाता है लैक्टोमीटर से, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। आगे बढ़ते हैं कि जो दूध का अपेक्षित घनत्व है या दूध की जो शुद्धता है, ठीक है, ये एक ही चीज है, दूध की शुद्धता या दूध का अपेक्षित घनत्व, इसका जो मापन है यह किया जाता है लैक्टोमीटर की सहायता से। ठीक है, यह याद रखना है। और एक और होता है ब्यूटेरोमीटर, तो ब्यूटेरोमीटर से दूध या दुग्ध उत्पादों में वसा की मात्रा का पता लगा, लगाया जाता है। ठीक है, तो ब्यूटेरोमीटर से वसा की मात्रा और लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।